हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। इस वीडियो में हम एक नए टी टेन लीग के बारे में बात करेंगे जो 18 जुलाई से शुरू होने वाला है। ecs t10 ITALY पर आ, खेला जाने वाला है, रोम के ऊपर ये लीग होगा। तो यहाँ पर आ, पहला और दूसरा जो मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में हम बात करेंगे। आर ओ आर और आर आर सी के बीच में जो मैच होगा, रॉयल रोमा वर्सेस रोमा कैंपनेल के बीच जो दो मैच होगा उसके डिटेल में हम बात करेंगे। स्टैट्स, प्रीव्यू और एनालिसिस हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर चैनल पर नए हो तो अभी कभी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में वीडियो को लाइक करके शुरू कीजिए। उसके साथ गाइस हम यहाँ पर जो पॉइंट आपको यहाँ पर डिटेल में समझाएंगे तो आप उसको शुरू से लेकर तक पूरा देखिए ताकि एक एक पॉइंट आपको डिटेल में समझ आए और आप एक अच्छी टीम बना पाए। तो चले गाइस यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले आपको टेलीग्राम के बारे में बता देता हूँ कि गाइस अगर आपको फाइनल टीम्स चाहिए ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग का तो आपको हमारे telegram channel ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आप टेलीग्राम पर जाइए, जाकर target win fantasy लिख कर सर्च कीजिए और हमारा जो ऑफिशियल चैनल है उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। साथ में अगर आपको टेलीग्राम की लिंक चाहिए तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी, तो आप अभी के अभी जाइए, लिंक पर क्लिक करके हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए फाइनल टीम्स के लिए। तो गाइस अब हम मैच की मैच की बात करें, देखिए दो मैच की बात हम करेंगे। एक मैच होगा दोपहर दो बजे, दूसरा मैच होगा शाम को चार बजे। अट्ठारह जुलाई ये मैच, दोनों मैच खेला जाने वाला है। Roma cricket ground Rome Italy में ए लीग का सारे मैचेस होगा। वेदर बिल्कुल क्लियर रहने वाला है और यहाँ पर जो ग्राउंड होगा एक प्रॉपर ग्राउंड नहीं होगा। अगर प्रॉपर ग्राउंड पर मैच होगा तो आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर दूंगा, लेकिन अभी तक जितना न्यूज़ है कि वहाँ पर मैट होगा, मैच मैट के ऊपर ही यहाँ पर बैटिंग बॉलिंग होगा, मतलब मैच मैट के ऊपर ही खेला जाने वाला है। तो इसलिए वहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा बैटिंग फ्रेंडली विकेट ही देखने को मिलेंगी, क्योंकि देखिए मैच मैट के ऊपर तो उतना ज़्यादा हम नहीं कह सकते कि यहाँ पर बॉल स्विंग होगा या फिर बॉल टर्न लेंगे या फिर पेसर्स को मदद मिलेंगे या फिर स्पिनर्स को मदद मिलेंगे, क्योंकि देखिए मैट के ऊपर प्रॉपर तरीके से कोई पिच नहीं होता है। तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बैटर्स को ही हेल्प मिलने वाला है। और एवरेज स्कोर यहाँ पर बनता है देखिए एक सौ पाँच, मतलब बैटर्स को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर हेल्प मिलता है। और देखिए गाइस वेन्यू रिकॉर्ड्स अभी तक तो नहीं मिले, तो जितना जितना टूर्नामेंट आगे जाएंगे आपको ये रिकॉर्ड्स मिलते रहेंगे। तो गाइस आज के मैच prediction के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। आर ओ आर के विनिंग चांसेस 56%, जहां पर आर सी के विनिंग चांसेस 44%, मतलब आ, अच्छे हैं दोनों टीम्स की। आपको थोड़ा सा यहाँ पर आर ओ आर के ऊपर बेस करके टीम बनाना चाहिए, क्योंकि टीम का थोड़ा सा विनिंग परसेंटेज अच्छा रहेगा हमारे हिसाब से। अगर आपको लगे कि आर सी जीतेंगे तो आप उसके फेवर में जाइए, वो आपके ऊपर है। तो गाइस अब हम दोनों टीम्स के प्रॉबल प्लेइंग इलेवन के बात करेंगे, साथ में यहाँ पर एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला है, उसके साथ प्लेयर रिसेंट परफॉर्मेंस कैसा है, कि कौन से प्लेयर कैसे रन्स मारे, कैसे विकेट्स निकाले, तो सारे के डिटेल्स में हम बात करेंगे। उसके साथ स्मॉल लीग के लिए कौन कौन से प्लेयर अच्छी चॉइस रहेगा वो भी आपको बताने वाला हूँ। कौन से प्लेयर्स दो ओवर डालेंगे, कौन से प्लेयर्स यहाँ पर कितने नंबर पर बैटिंग करना है, तो सारे डिटेल्स आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो सबसे पहले बात करें आर ओ आर की तरफ से, अशरफुल इस्लाम ओपनिंग करने वाले हैं गगनदीप सिंह के साथ। तो गाइस देखिए यहाँ पर जितना स्टेट्स हमारे पास आया है हम उतना ही आपको बताने वाले हैं, लेकिन हम एक्स्ट्रा कुछ आपको नहीं बताएंगे जो हमको पता नहीं है, मतलब अभी तक इन्फॉर्मेशन हमारे पास नहीं आए, वो टूर्नामेंट आगे जितना जाएंगे उतना आपको पता लग जाएंगे। अशरफुल इस्लाम देखिए विकेट कीपर एक सर पर रहेगा, उसके साथ ओपनिंग करेंगे गगनदीप सिंह। गगनदीप सिंह जो है यहाँ पर रिसेंटली उतना ज़्यादा मैचेस नहीं खेला, लेकिन ये टी टेन में एक बहुत ही बड़ी नाम है। आ, पिछले साल 2021 में शायद बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस कर चुके हैं, लेकिन रिसेंट में इतना ज़्यादा मैचेस नहीं खेला है। देखिए अशरफुल इस्लाम टोटल रन अभी तक बना है सत्तर और छब्बीस के एवरेज के साथ बना है, तो ठीक ठाक पिक आपके लिए इस मैच पर रहने वाला है। गगनदीप सिंह के बारे में बात करें, एक मैच में एक मैच खेले और वहाँ पर सिर्फ नौ रन ही बनाए। नंबर तीन पर आएंगे देखिए सोहेल महमूद, बारह मैच खेले टोटल और चौंसठ रन बनाए, तो लगभग ठीक ठाक प्लेयर आपके लिए बन सकता है, एवरेज पिक आपके लिए होगा इस मैच पर। नंबर चार की बात करें, टू डाउन आएंगे देखिए विजयवाड़ा फनिंद्रा, सत्रह मैच खेले एक सौ अस्सी रन बनाए, सात विकेट निकाले, तो आपके लिए एक ऑलराउंड परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल सकते हैं इस मैच पर। थ्री डाउन आएंगे नंबर पाँच पर देखिए आमिर गुलाम, चार मैच खेले अट्ठाईस रन बनाए, तो रिसेंट में तो उतना ज़्यादा इनका बैटिंग रिकॉर्ड्स नहीं है, तो आप चाहे तो इनको ट्राई भी कर सकते हो, तो थोड़ा सा डिफरेंशियल आपके लिए हो सकते हैं। नंबर छः की बात करें मुबारक हुसैन, देखिए आठ मैच खेले और एक सौ उनहत्तर रन बनाए, लगभग आपके लिए अच्छे पिक बन सकते हैं। अगर ऊपर बैटिंग करे तो और भी अच्छे पिक आपके लिए होगा, क्योंकि देखिए अभी तो हमारे पास फाइनल लाइनअप नहीं है, फाइनल प्लेइंग एक्साई भी नहीं है, बैटिंग ऑर्डर भी नहीं है, तो इसलिए आपको टॉस तक वेट करना पड़ेगा। हम टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर देंगे कि कौन से प्लेयर कहाँ पर बैटिंग कर रहा है या फिर कौन से प्लेयर्स को आपको लेना चाहिए कि नहीं। देखिए फाइव डाउन आएंगे नंबर सात पर मुख्तियार सिंह, पाँच मैच खेले, उसके सत्तावन रन बनाए, साथ में छः विकेट निकाले, तो एक बॉलिंग ऑलराउंडर की जगह पर आपको खेलने को देखने को मिल सकता है मुख्तियार सिंह को, तो आपके लिए ठीक ठाक पिक इस मैच पर रहने वाले हैं। नंबर आठ की बात करें कुलविंदर राम, पंद्रह मैच खेले, बीस रन बनाए, दो विकेट निकाले, तो नंबर आठ पर एक ठीक ठाक प्लेयर आपको मिल सकता है कुलविंदर राम। जितेंद्र प्रकाश सात मैच खेल के तीन विकेट निकाला, आपके लिए इस मैच पर अच्छे खासे बॉलिंग करते हुए देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर राजविंदर सिंह को भी आप देख सकते हैं, इक्कीस मैच खेले, एक सौ बीस रन बनाए, दस विकेट निकाले, मतलब बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से ये भी आपको कंट्रीब्यूट करके जा सकते हैं। नंबर ग्यारह पर आएंगे सबसे लास्ट में देखिए उमर सजाद, अट्ठारह मैच खेले, तिहत्तर रन बनाए, साथ में नौ विकेट निकाला, तो ये भी एक ठीक ठाक पिक आपके लिए रह सकते हैं। तो गाइस एक बार आप देख लीजिए कौन कौन से प्लेयर को यहाँ पर मस्ट भी दो बार बॉलिंग मिलने वाला है। जैसे कि हमारे हिसाब से फनिंद्रा करेंगे, उसके साथ मुख्तियार सिंह, कुलविंदर राम मास्ट भी दो ओवर डालेंगे, जितेंद्र प्रकाश डालेंगे और राजविंदर सिंह और उमर सजाद। तो यहाँ पर है टोटल छः प्लेयर्स, तो इन छः में से मेरे हिसाब से किसी पाँच को दो ओवर मिल सकता है या फिर किसी एक आध को ओवर कट होके ओवर डिवाइड होके आ, किसी दूसरे प्लेयर्स को एक आध ओवर मिल सकते हैं। तो गाइस अभी देख लीजिए कि ROR की तरफ से कौन कौन से प्लेयर मस्ट पिक रहने वाले हैं इस मैच पर। तो गगनदीप सिंह अच्छे पिक रहेगा, साथ में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए भी अच्छी चॉइस आपको ले रहने वाले हैं। आप स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ही इनको ट्राई कीजिए, अच्छा पिक होगा। उसके साथ देखिए गगनदीप सिंह हो गए, विजयवाड़ा फनिंद्रा हो गए, उसके साथ देखिए मुबारक हुसैन अच्छे पिक, मुख्तियार सिंह, कुलविंदर राम राजविंदर सिंह ये गई छः चॉइस, उसके साथ देखिए नंबर ग्यारह पर जो है उमर सेजत। तो ये सात प्लेयर्स अभी के लिए आपके स्मॉल की टीम पर होना चाहिए, बहुत ही अच्छे पिक होगा। तो गाइस अब हम दूसरे टीम के बारे में बात करेंगे, आरसी। जय आबेदीन, इनके रिसेंट स्टैट्स कोई नहीं है, लेकिन लास्ट ईयर जो टी टेन लीग पर खेला था अच्छे परफॉर्मेंस किए थे, तो इसलिए ये फिर से ओपनिंग करने वाला है आरसी के लिए। अगर ना करे तो आपको बता दूंगा टेलीग्राम पर। अलेजेंद्रो सबेली इनके साथ ओपनिंग करेंगे। सबेली के स्कोर देखिए पर चार मैच करके आठ रन बनाया, मतलब बहुत ही बुरे फॉर्म पर है, लेकिन अगर देखें तो इस मैच पर भी अच्छा कर सकते हैं। नंबर तीन की बात करें, वन डाउन आएंगे डेन किर्बी, चार मैच पर अट्ठाईस रन बनाया, लगभग ठीक ठाक स्कोर कर सकते हैं इस मैच पर भी। लियांद्रो जयराजा विकेट कीपिंग सेक्शन पर रहने वाले हैं, चार मैच पर पच्चीस रन, सिर्फ उतना अच्छा स्कोर नहीं है, छः की एवरेज आप मान सकते हो, उतना अच्छा पिक सबके लिए नहीं रहने वाला है। नंबर पाँच की बात करें, सुमेर अली चार मैच खेले, चौंसठ रन बनाए, विकेट लेस गए लास्ट मैच पर बॉलिंग करके, तो ये भी आपके लिए अच्छे पिक्स बन सकते हैं, क्योंकि देखिए बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से आपको कंट्रीब्यूट करके जा सकते हैं। नंबर छः पर आएंगे फोर्थ डाउन, यहाँ पर जारियन इजा जारियन इजाज तीन मैच खेले, ग्यारह रन बनाए, दो विकेट निकाले, तो लगभग ठीक ठाक पिक होगा आपके लिए, क्योंकि देखिए एक बॉलिंग ऑलराउंडर है, बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग भी अच्छे खासे कर लेते हैं, लेकिन रिसेंट में उतना अच्छा नहीं कर पाए, तो इसका मतलब ये नहीं कि प्लेयर अच्छा नहीं है, आप चाहे तो इनको भी ट्राई कर सकते हो आपके स्मॉल लीग की टीम पर। नंबर सात पर खेलेंगे देखिए साफी बादर, एक मैच खेले, एक विकेट निकाले। नंबर आठ पर खेलेंगे मिशेल मोरेटिनी, चार मैच खेले, चार रन बनाए, दो विकेट निकाले। केविन केकुलावाला तीन मैच खेले, एक विकेट निकाले। और अली गुलाम मसीमो डाकोस्टा, इनका कोई रिसेंट रिकॉर्ड्स नहीं रहे। तो गाइस आप एक बार देख लीजिए कि आरसी की तरफ से कौन कौन से प्लेयर मस्ट भी दो बार डालने वाले हैं। मोरेटिनी है जो एक दो बार डाल सकते हैं, इजाज साफी बादर तीन हो गए, सुमेर अली, उसके साथ यहाँ पर देखिए केकुला वाला, तो ये पांच प्लेयर्स मेरे हिसाब से दो बार डालने वाले हैं। बाकी यहाँ पर बात करें अली गुलाम या फिर मासिमो डाकोस्टा, इनको एक आध बार मिल सकते हैं। तो गाइस अभी चॉइसेस देख लीजिए कि आरसी की टीम की तरफ से कौन कौन से प्लेयर्स मौलिक पर मस्ट चॉइस रहने वाले हैं आपके लिए। जय आबेदीन रहेगा हमारी टीम पर मस्ट भी, डेन किर्बी, जय राजा टू रन खेलेंगे, सुमेर अली रहेगा, जयरान इजाज रहेंगे रहने वाला है, तो ये पांच प्लेयर्स मस्ट पिक होगा। साथ में पर मिसेल मोरेटिनी और साफी बादर, तो ये सात चॉइसेस में ही आपको प्लेयर्स पिक्स करना पड़ेगा। तो अभी हम देख लेंगे कि स्मॉल के लिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टन चॉइस पर कौन कौन से प्लेयर बेस्ट चॉइस आपके लिए रहने वाला है इस मैच पर। जैसे कि होगा गगनदीप सिंह, अली गुलाम, मुख्तियार सिंह, तो ये तीन प्लेयर्स आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस रहने वाला है। देखिए अली गुलाम की कोई रिसेंट अच्छा स्टेट्स नहीं है, लेकिन इसको हमने क्यों रखा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने, अब जब हम टीम बनाएंगे उसको वहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि बहुत सारे लोगों ने इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा है। तो इसका मतलब क्या है, रिसेंट रिसेंट में तो कोई अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन लास्ट ईयर जो परफॉर्मेंस किए थे उसके हिसाब से लोगों ने इनको पिक कर रहा है कि इस मैच में भी शायद इस ए, मतलब इस ईयर में भी शायद अच्छे कर जाए, तो आपको भी इसके साथ जाना पड़ेगा। प्लेयर अच्छा है, आप चाहे तो कैप्टन वाइस कैप्टन मत बनाइए, लेकिन टीम पर जरूर रखिए।
और साथ में मुख्तियार सिंह एक अच्छे पिक। तो ये तीन प्लेयर्स आपके लिए आ, बिल्कुल अच्छे कैप्टनसी और वाइस कैप्टन चॉइस रहने वाले हैं। और ग्रैंड लीग पर देखिए अलेजेंद्र सवेली है, जय अबेदीन, अगर ओपनिंग करें फिर से आपके लिए स्मॉल लीग में भी अच्छे वीसी के चॉइस बनेंगे, नहीं तो आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कीजिए। सफ़ी वादर और मिशेल मोरेटिनी, तो ये चार प्लेयर्स आपके लिए बहुत ही बढ़िया ग्रैंड लीग पर चॉइसेस बन सकते हैं। कैप्टनसी और वाइस कैप्टन के लिए भी अच्छा है, क्योंकि देखिए अगर ये थोड़ा सा अच्छा कर जाए, मतलब इनके तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टन परसेंटेज उतना अच्छा नहीं है, उतना ज़्यादा नहीं है, मतलब शायद होगा दस के नीचे। तो अगर आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन लेके जाओ तो उनको थोड़ा सा अच्छा रन अगर बनाया जाए, अगर उनको ज़्यादा विकेट्स मिल जाए तो आपको वन साइडेड ग्रैंड लीग पे विनिंग करवा सकते हैं। तो गाइस फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स और ANALYSIS की बात। अभी चलते हैं ड्रीम की तरफ, वहाँ पर हमने एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे। ये तो रही बेसिक स्टैट्स और ANALYSIS, लेकिन अगर फर्दर कोई स्टैट्स या फिर कोई प्लेयर्स के बारे में जानकारी या फिर कोई भी न्यूज आए तो आपको टेलीग्राम पर जरूर इन्फॉर्म कर दूंगा। वहाँ पर आपको फाइनल टीम्स में मिल जाएगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की। तो आप अभी के अभी जाइए डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करके हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। अभी हम डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे। तो गाइस देखिए यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन पर दो प्लेयर्स आपको खेलते हुए देखने को मिल सकता है, ए इस्लाम या फिर एल जयराजा। तो इन दोनों में से मेरे हिसाब से आपको ए इस्लाम के साथ जाना पड़ेगा, क्योंकि देखिए 82 पॉइंट समथिंग परसेंट लोगों ने इनको पिक करके रखा है। आप चाहे तो जयराजा के साथ भी जा सकते हो, क्योंकि देखिए इन, इनको भी टू डाउन बैटिंग करने का चांसेस रहता है। अगर टू डाउन आए और ये थोड़ा सा डाउन the order आए तो आप जयराजा के साथ बिल्कुल जा सकते हो। और बैट्समैन ऑप्शन की बात कर लेते हैं एक बार, गगनदीप सिंह मास्ट पिक, जय अबेदीन, ये सब अली तीन चॉइस मास्ट पिक रहने वाला है। और यहाँ पर आपके लिए बी फणींद्र भी अच्छा पिक हो सकते हैं स्मॉल लीग के लिए, डी किर्बी भी अच्छी चॉइस होगा, या फिर आप इनको ग्रैंड लीग पर ट्राई कर सकते हो। और ऑलराउंडर सेक्शन की एक बार देख लेते हैं, ए गुलाम, जेड इजाज, एस बदर, उसके साथ एम सिंह, मुख्तियार सिंह, ये चार प्लेयर्स मास्ट पिक आपके लिए रहने वाले हैं। आप इन चारों ऑलराउंडर्स को लेके चलिए, क्योंकि देखिए हमने आपको हर वीडियो में बताता है कि आपको टी टेन में ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर्स को ही टीम पर रखना पड़ेगा, क्योंकि देखिए ऑलराउंडर्स ऐसे होते हैं बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से आपको परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन की एक बार बात कर लेते हैं, जे प्रकाश, ए जय रजा, उसी के साथ रहने वाले देखिए आर सिंह। और फिलहाल हम कैप्टनसी और वाइस कैप्टन पर जाएंगे गगनदीप सिंह के साथ और ए गुलाम के साथ, जो दोनों बेस्ट चॉइस है। और बाकी बात करें यहाँ पर आप मुख्तियार सिंह के साथ भी जा सकते हो, या फिर आ, अब देखिए यहाँ पर ए जयराजा जो है थोड़ा सा डिफरेंशियल में आप इनको भी पिक कर सकते हो, क्योंकि देखिए पूरे दो ओवर डालेंगे, साथ में यहाँ पर नंबर सात या आठ पर अगर बैटिंग करने आए तो आपके लिए मास्ट भी वाइस कैप्टन के लिए भी एक बहुत ही बड़े चॉइस पर बनने वाले हैं। तो गाइस टीम सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाऊंगा, वहाँ पर थोड़ा सा ग्रैंड लीग में बारे में डिस्कस कर देंगे। ये इस समय रहने वाले विकेट कीपिंग सेक्शन पर, बैटिंग बैटिंग सेक्शन पर रहने वाले देखिए गगनदीप सिंह, जय अबेदीन और ए सवेली, ये तीन टॉप चॉइसेस है। ऑलराउंडर्स की बात करें जेड इजाज, अली गुलाम, सफ़ी वादर और यहाँ पर मुख्तियार सिंह, तो ये चार प्लेयर्स ऑलराउंडर सेक्शन पर रहेगा।
ए जयराजा, आर सिंह और जे प्रकाश, ये तीन प्लेयर्स रहने वाले हैं बॉलिंग सेक्शन में। तो हमारे टीम का कैप्टन रहने वाले हैं फिलहाल गगनदीप सिंह और वाइस कैप्टन रहने वाले अली गुलाम। तो आप ट्राई कीजिए ग्रैंड लीग पर, देखिए जय आबेदीन होगा, ए इस्लाम, सवेली, सफ़ी बादर, जय राजा और जे प्रकाश। तो ये छः प्लेयर्स को आप बिल्कुल ग्रैंड लीग पर ट्राई कर सकते हो, थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन पर। तो गाइस फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का एक डेमो टीम। फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम पर टॉस के बाद लाने के बाद। तो गाइस वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हो तो यहाँ पर सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।